Hello student of class eighth. Previous chapter हमने किया था स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स। अब हम चैप्टर सेवन पढ़ेंगे क्यूब एंड क्यूब रूट्स। तो प्रीवियस चैप्टर जो था हमारा, उसमें हमने क्या देखा था कि जैसे ये लिखा है टू की पावर टू, यानी कि ये हमारा क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। अगर मैं लिखूँ थ्री की पावर थ्री तो ये हमारे लिए क्या हो गया, क्यूब हो गया। मतलब कि जिसकी पावर थ्री है वो हमारे लिए क्या होता है, क्यूब होता है। <clears throat> तो सेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन फर्स्ट देखते हैं। Which of the following numbers are not perfect cubes. इसमें से कौन से नंबर्स हैं जो परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा टू वन सिक्स। तो वैसे ही जैसे हम स्क्वायर रूट में फैक्टर्स निकालते थे, उसी तरीके से हम इसमें भी क्या निकालेंगे, फैक्टर निकालेंगे। बट उसमें हम दो दो के पेयर बनाते थे, इसमें हम तीन तीन के पेयर बनाएंगे, ये तीन तीन के। तो टू वन सिक्स का हम <clears throat> फैक्टर्स बनाएंगे तो टू वन जा टू, टू ये ज़ीरो का ज़ीरो आएगा यहाँ पर, और टू एट जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, वन कैरी गया तो फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन। टू की टेबल में ट्वेंटी, सॉरी अब टू से तो जाएगा नहीं, तो अब काई से जाएगा, थ्री से करेंगे। थ्री की टेबल में ट्वेंटी सेवन कितनी बार में आएगा, नाइन बार में। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो हमारे फैक्टर क्या बने, two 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 into three into three into three. तो हम तीन तीन के पेयर बना लेते हैं और इनमें से एक बाहर निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम क्यूब पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं हम, क्यूब। अब देखो three into three into three को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर थ्री भी तो लिख सकते हैं। तो ऐसे ही ये क्यूब है, तो हम पढ़ क्या रहे हैं, क्यूब का चैप्टर पढ़ रहे हैं ना, क्यूब एंड क्यूब रूट्स। तो तीन हमारे पास में थ्री कितने हैं, थ्री है, तो वो हमारा एक बाहर आ जाएगा। और इधर टू कितने हैं, थ्री है, तो टू बाहर आ जाएगा। टू थ्री जा हमारा हो जाएगा सिक्स, यानी कि टू वन सिक्स, सिक्स का क्यूब है। मतलब कि सिक्स की पावर थ्री हमारे लिए क्या होता है, टू वन सिक्स होता है। अगर हम उसका क्यूब रूट खेलें खोलें तो two, two, two one six is तो ये क्या है, टू वन सिक्स एक परफेक्ट क्यूब है। अब देखते देखो परफेक्ट क्यूब यानी कि जिसके भी फैक्टर, जैसे टू आया तो टू तीन बार आना चाहिए, थ्री आया तो थ्री तीन बार आना चाहिए, जैसे इसमें हुआ। मान लो आगे फोर आया तो वो भी तीन बार आना चाहिए, फाइव आया। अगर कोई एक या दो बार आ रहे हैं तो वो हमारा फैक्टर नहीं, क्यूब रूट नहीं होगा। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन में हुआ है वन ट्वेंटी एट इसके हमने फैक्टर्स निकाले तो हमारे पास में कितना है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फैक्टर आए। छः आते तो ऊपर जैसे हो जाता। तो अब यहाँ पे हमने तीन तीन के पेयर बनाने की कोशिश की तो टू का तो पेयर बन गया, फिर टू का एक और पेयर बन गया और एक टू रह गया। अगर यहाँ पे दो टू और होते तो एक और पेयर बन जाता तो ये परफेक्ट क्यूब हो जाता, पर यहाँ पे टू एक्स्ट्रा आ रहा है तो क्या होगा? One factor two does not lie a pair factor two, यानी कि जो टू फैक्टर है उसके और फैक्टर नहीं बन रहे हैं, इस वजह से 128 is not a perfect cube. ऐसे ही हमें 1000 को करना है, इसके भी हम फैक्टर्स बनाएँगे और यहाँ पर तीन तीन के पेयर बनाएँगे और उसमें से एक एक को निकाल के मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर वो परफेक्ट क्यूब बनता है तो 1000 is a perfect cube, ऐसे करके हम लिख देंगे, ये भी ऐसे हो जाएगा। और उसके बाद में जो ये मैंने आपको होमवर्क दिया है ये वाला, ये आपको घर से ट्राई करना है। अब क्वेश्चन सेकंड है हमारे सामने, find the smallest number by which each of the following number must be multiplied to obtain a perfect cube. मतलब कि जो नंबर, जैसे हम परफेक्ट क्यूब बनाएँगे, क्यूब बनाएँगे, तो उसमें अगर कोई नंबर कम पड़ रहा है तो हम मल्टीप्लाई करके उस नंबर को लेके आएँगे। जैसे कि टू फोर थ्री, सभी पूरे चैप्टर में आपको फैक्टर ही करना है, इसलिए आपको ये वाली प्रोसेस बहुत अच्छे से आनी चाहिए। टू फोर थ्री, अब इसका हम फैक्टर करते हैं। टू फोर थ्री को टू से, देखो लास्ट वाला डिजिट देखा करो, अगर इवन नंबर है तो टू से मल्टीप्लाई करके देखा करो, ऑड है तो थ्री पे आ जाया करो। यहाँ पर थ्री ऑड है तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू कैरी हुआ ट्वेंटी वन हो गया, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। हमारे फैक्टर बन गए three into three into three into three, तो हमारे कितने फैक्टर बने, फाइव फैक्टर बने। अब देखो तीन के पेयर बनाने, एक दो तीन, ये तीन तो पेयर बन गए। अब इधर दो पेयर बन रहे, मतलब अपने को एक थ्री और चाहिए। तो हमने क्वेश्चन में बोला था ना कि अगर कोई इस कम पड़ रहा है तो हमें उसे परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए उसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अगर अब एक और थ्री कम पड़ रहा है तो हम लिख देंगे multiplied by three to make it a perfect cube. अगर हम इसमें थ्री मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो परफेक्ट क्यूब बन जाएगा और तीन तीन के पेयर बन जाएँगे। वेरी इजी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में भी टू फाइव सिक्स के हमने फैक्टर्स निकाले हैं यहाँ पर, जिसमें कितना एक ये तीन का पेयर बन रहा है, ये बन रहा है, और यहाँ पर भी टू एक कम पड़ रहा है, तो multiply by two to make it perfect cube. ऐसे ही आपका सेवेंटी टू हो जाएगा जो क्वेश्चन दे रखा है, और सिक्स सेवेंटी फाइव भी उसी तरीके से आपको करना है। और ये है आपका होमवर्क। क्वेश्चन नंबर हम थर्ड देखेंगे।
Find the smallest number, find the smallest number by which each of the following number must be divided to obtain a perfect cube. Previous question में हम मल्टीप्लाई कर रहे थे, पर इस क्वेश्चन में हम डिवाइड करेंगे। किस तरीके से देखिए, 81 का फैक्टर निकाला, three into three into three into three, चार बार चार फैक्टर्स आए, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर एक तो हमारा क्या बन गया, पेयर बन गया, पर यहाँ पर एक फोकट में एक्स्ट्रा आ रहा है। तो इसमें अगर इस पूरे में से हम थ्री को डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर डिवाइड में थ्री कर देंगे तो थ्री से थ्री कट जाएगा, तो हमारे क्या पास बच, बच, हमारे पास क्या बचेगा, three into three into three. तो हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री को इस पूरी फैक्टर से डिवाइड कर देंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या हमारे पास में, ये एक पेयर बन जाएगा। तो अगर हमें इसे परफेक्ट क्यूब बनाना है तो divide by three to make it perfect cube. Next question दे रखा है वन ट्वेंटी एट। इधर भी हमने फैक्टर बनाया तो तीन तीन के देखो पेयर बना लेते हैं, ये तीन का पेयर बना, ये तीन का पेयर बना, और इधर तो नहीं बन रहा है, मतलब कि ये एक जो नंबर टू है ये आ रहा है। तो अगर हम इस पूरे से को टू से डिवाइड कर देंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये दोनों रह जाएंगे, तो परफेक्ट क्यूब हो जाएगा। तो बस जैसे उधर मल्टीप्लाई के लिए लिखा था ऐसे इधर डिवाइड के लिए लिख देंगे, divide by two to make it perfect cube. ऐसे ही थर्ड और फोर्थ भी हो जाएंगे। आपका होमवर्क है सेवन ज़ीरो फोर, होमवर्क आपको अपनी फेयर कॉपी में उतारना है। ये वाला क्वेश्चन जैसे आपने फोर करा तो उसके जस्ट बाद में आपको ये वाला क्वेश्चन करना है। <clears throat> अब देखते हैं seven point four. Seven point four का फर्स्ट क्वेश्चन है, find cube root of each of the following number by prime factorization method. वही प्राइम फैक्टराइजेशन मतलब उसके फैक्टर्स निकालने हैं। तो सिक्सटी फोर का हमें क्या निकालना है, क्यूब रूट निकालना है। प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, इसे भी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड बोलते हैं। तो सिक्सटी फोर के फैक्टर करो। अब देखो स्क्वायर रूट होता है तो यहाँ पर टू लिखते हैं, क्यूब रूट है तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा। तो ये होता है हमारा क्यूब रूट का साइन, थ्री और ऐसे रूट का साइन। सिक्सटी फोर का क्यूब रूट निकालेंगे तो वो क्यूब रूट के फैक्टर बनाएंगे और फैक्टर आएंगे हमारे पास में ये तीन तीन के पेयर बने, रूट से निकाला, टू टू ज़ा फोर, सिक्सटी फोर किसका क्यूब रूट है, फोर का क्यूब। ऐसे ही आपका सेकंड और थर्ड हो जाएगा। बहुत सिंपल है, इसमें बताने लायक कुछ है नहीं। तो यहाँ पर भी तीन तीन के फैक्टर बन गए हैं, तो इसमें से एक टू बाहर निकला, इधर से एक इलेवन बाहर निकला, इनको मल्टीप्लाई करा तो one zero six four eight का क्यूब रूट है ट्वेंटी टू। अब टू सेवन डबल जीरो का भी उसी तरीके से क्यूब रूट निकाला गया है। थोड़ा लेंदी है क्वेश्चन, पर आपको करना तो है। ऐसे ही आपको क्यूब के पेयर बनाने हैं और एक एक बाहर निकालना है। ये सारे क्वेश्चन हैं, तो ये आपको घर पर ट्राई करने हैं। उसके बाद में इसी चैप्टर के कुछ ट्रू फॉल्स थे जो आप पढ़ें समझें अच्छे से और आपके एग्ज़ाम में ये सब चीज़ें आ सकती है। तो आई होप ये चैप्टर फिनिश होता है। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा, क्यूब एंड क्यूब रूट्स। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर सेवन ख़त्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you.